हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic exercise 1.3 derivability BA BSc 1st sem calculus से है। प्रीवियस क्लास के अंदर हम डेरिवेबिलिटी की डेफिनेशन सीख चुके हैं और उस पर बेस्ड एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं अपने Exercise 1.3 से। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। तो क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास क्या है, are the following functions continuous and differentiable. Check करना कि जो फंक्शन दिए गए हैं वो कंटिन्यूअस है एंड डिफरेंशिएबल है या नहीं है। ठीक है जी, तो चेक करते हैं इसकी। सबसे पहले चेक करेंगे कंटिन्यूटी की, किस पे, at x is equal to origin, origin means zero पे। ठीक है जी, तो बात करते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट की। तो limit x tends to zero negative f of x, तो limit x tends to zero negative f of x के वैल्यू क्या नेगेटिव पे, टू माइनस के एक्स। ठीक है जी, तो limit h tends to zero two minus x के प्लेस पे जीरो माइनस एच पुट करेंगे। ठीक है जी, हमने क्या किया, put x is equal to zero minus h, as x tends to zero h tends to zero. ठीक है जी, हो गया इतना काम। Now limit h tends to zero two minus zero करेंगे तो माइनस जीरो, जीरो कोई काम नहीं, तो माइनस माइनस प्लस के एच, तो यहाँ लिमिट पुट कर दो तो टू प्लस जीरो, तो हमारे पास क्या आता है, टू आता है। Right hand limit, limit x tends to zero positive f of x, limit x tends to zero positive f of x का वैल्यू क्या है, टू प्लस के एक्स। ठीक है जी, limit h tends to zero two plus के जीरो प्लस एच। ठीक है, हमने क्या किया यहाँ पे, put x is equal to zero plus h as x tends to zero h tends to zero, तो limit h tends to zero, यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, टू प्लस के एच। ठीक है जी, लिमिट पुट करो टू प्लस के जीरो क्या आएगा, टू आएगा। अब लेफ्ट लिमिट हमारे पास राइट लिमिट दोनों इक्वल आ गई है। अब बात करते हैं इसकी फंक्शन की वैल्यू किस पे, जीरो पे। तो एफ ऑफ जीरो पे हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, इक्वल टू का साइन यहाँ पे, तो इसके अंदर पुट करो टू प्लस के जीरो, तो वैल्यू क्या आती है, टू आती है। तो यहाँ से left hand limit right hand limit और फंक्शन की वैल्यू इक्वल है, तो therefore f of x is continuous at x is equal to zero पे। ठीक है जी, हमने क्या चेक किया यहाँ पे, कंटिन्यूटी चेक कर ली। अब बात करेंगे इसकी डेरिवेबिलिटी की, ये फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं है। आप जल्दी से इसको नोट कीजिए।
तो left hand derivative limit h tends to zero f of zero minus h minus के एफ ऑफ जीरो अपॉन में माइनस एच। तो प्यारे बच्चों, जो हमने प्रीवियस क्लास के अंदर किया था drivability, उसके अंदर मैंने क्या किया था, यहाँ पे जीरो पे ना एक नेगेटिव साइन लगा दिया था, ठीक है। तो आप उसको ठीक कर लेना, आप उसके प्लेस पे या तो आप प्लस कर देना, ठीक है, या वहाँ पे कोई भी साइन यूज मत करना, ठीक है। दोनों में प्लस आएगा या दोनों में कोई भी साइन यूज मत करना, क्योंकि कोई कोई तो साइन आप यूज कर लेता है प्लस माइनस इंडिकेशन के लिए और कोई यूज नहीं करता है। तो जो आपकी बुक के अंदर दिया हुआ है हम उस बुक को फॉलो करेंगे, उसके अकॉर्डिंग, बुक के अकॉर्डिंग क्या है, यहाँ पे कोई भी साइन नहीं है, ठीक है जी। या तो यहाँ पे दोनों साइन यूज करो, या तो प्लस लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में प्लस और राइट हैंड डेरिवेटिव में प्लस साइन यूज करो, अदरवाइज यहाँ पे कोई भी साइन यूज मत करो, ठीक है जी। तो सिंपल हम क्या करेंगे, एच टेंड्स टू जीरो करेंगे। तो जो हमने प्रीवियस क्लास की थी उसके अंदर जहाँ जहाँ पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव यूज किया हमने, वहाँ पे मैंने साइन क्या किया है, माइनस किया हुआ है, आप उसको प्लस कर देना बस, ठीक है, या आप वहाँ से इसको कट कर देना, इतना काम आप कर लेना, ठीक है जी। चलिए, और कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं पर भी। अब बात करते हैं इसकी, तो limit h tends to zero f of minus के एच माइनस के एफ ऑफ जीरो अपॉन में माइनस के एच। तो limit h tends to zero f of minus h put करो, कहाँ पे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव मतलब लेफ्ट, लेफ्ट हैंड लिमिट के अंदर, लेफ्ट हैंड लिमिट ये है, तो यहाँ पे टू माइनस एक्स के प्लेस पे माइनस एच माइनस एक्स के प्लेस पे जीरो अपॉन में माइनस एच। तो limit h tends to zero two minus minus plus के एच माइनस के टू अपॉन में माइनस एच, तो टू से तो टू कैंसिल आउट हो गया, तो limit h tends to zero h upon h, इसको ऊपर लगा दे माइनस को, तो ये कट के हमारे पास क्या बनेगा, वन बनेगा। Limit h tends to zero minus के वन, तो यहाँ से आंसर क्या आएगा, माइनस के वन आ जाएगा, ठीक है जी, क्या आएगा, माइनस के वन। अब बात करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव की, limit h tends to zero, यहाँ पे क्या यूज करते हैं, f of zero plus h minus के f of zero divide by h. Limit h tends to zero, ये बनेगा हमारे पास एफ ऑफ एच माइनस के f of zero divide by h. Limit h tends to zero f of h put करो, राइट हैंड डेरिवेटिव मतलब राइट हैंड लिमिट के अंदर, राइट हैंड लिमिट हमारे पास ये है, एक्स के प्लेस पे क्या लिखना है, एच लिखना है, तो टू प्लस के एच माइनस के, अब जीरो पुट करना एक्स के प्लेस पे तो क्या आएगा, टू आएगा, नीचे एच हमारे पास है, ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस टू, तो limit h tends to zero, तो एच अपॉन एच, और limit h tends to zero, h upon h क्या आता है, वन आता है, और वन पे लिमिट अप्लाई नहीं होगी, वन कांस्टेंट है। तो यहाँ से आंसर हमारे पास क्या है, वन के इक्वल, और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास आया माइनस वन के इक्वल। क्या दोनों इक्वल है? नहीं है जी। तो लिख दो फिर left hand derivative not equal to right hand derivative, therefore f of x is not derivable at x is equal to zero पे। ठीक है जी, x is equal to zero पे जो फंक्शन है वो डेरिवेबल नहीं है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट बिल्कुल सेम ऐसे दिया हुआ है, तो उस पार्ट को आप खुद ट्राई करना। अब बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है, show that the function defined by function defined by f of x is equal to mod x plus के mod x minus k one is continuous but not derivable at x is equal to zero and one. हमें ये शो करना है कि ये फंक्शन जीरो पे और वन पे कंटिन्यूस तो है बट डेरिवेबल नहीं है। और ये प्यारे बच्चों, ये आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि अभी तक जो हमने क्वेश्चन किए थे उसके अंदर क्या था, सिंगल मोड था, ठीक है, मॉडुलस का कोई सम नहीं था, मॉडुलस के आपस में कोई प्रोडक्ट नहीं थी या मॉडुलस के आपस में कोई सब्ट्रैक्शन नहीं थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, मोड एक्स है फिर प्लस है मोड एक्स माइनस के वन है, ठीक है जी, ये हमारे पास है। और इस क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम मोस्टली बच्चे गलत करते हैं, ठीक है, 99% यहाँ पे इस क्वेश्चन को गलत करेंगे जिसको इसके फंक्शन की नॉलेज नहीं है, यानी फंक्शन को डिफाइंड कैसे करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस फंक्शन को हम डिफाइन करना सीखेंगे। ये आप सीख गए तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सीखते हैं फंक्शन को डिफाइन कैसे करेंगे, ठीक है जी, ध्यान से सीखना है, आज सीख लेना, आज के बाद आप कभी भूल नहीं पाओगे कि फंक्शन को डिफाइन कैसे करते हैं, कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या दिया हुआ है, mod x plus mod x minus k one. हमें चाहिए एफ ऑफ एक्स की वैल्यू। तो जो एफ ऑफ एक्स है हमारे पास वो डिफाइंड कहाँ कहाँ पे होगा। अब देखो यहाँ से सबसे पहले क्या करो, जीरोज फाइंड कर लो। जो ये एक्स है मोड एक्स, यानी एक्स को जीरो के इक्वल पुट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, एक्स के वैल्यू जीरो आएगी। इसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, एक्स के वैल्यू वन आएगी। मतलब यहाँ से क्या हुआ, हमारे पास दो पॉइंट हमें मिल गए, ठीक है जी, कौन से कौन से, जीरो और वन, दो पॉइंट हमें मिल गए, हाँ जी मिल गए। कौन से, जीरो और वन। इसको क्या करो, थोड़ा सा आगे तक एक्सटेंड कर दो, नीचे भी कर दो, इसको वैसे कर दो, नीचे भी कर दो एक्सटेंड। ठीक है जी, कर दिया। अब ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से क्या होगा बताऊं तो चलो फिर यहाँ पे मोड एक्स लिखो, फिर यहाँ पे मोड एक्स माइनस के वन लिखो, ठीक है जी, और नीचे क्या लिखो, mod x plus mod x minus के वन, ठीक है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमें इन दोनों का सम चाहिए ना, हाँ जी चाहिए। तो अब देखो यहाँ से जीरो पे है, आपको पता है कि जो मोड एक्स होता है वो जीरो से लेस पे क्या होता है, नेगेटिव होता है, हाँ जी। जो मोड एक्स माइनस के वन होता है, सॉरी, जो एक्स माइनस के वन है ये क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, इट मीन्स एक्स क्या होगा, ग्रेटर देन वन होगा, यानी वन से बड़ी वैल्यू पे वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी, ठीक है जी, वन से बड़ी पे, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले बात इसकी करेंगे हम, सिर्फ इसकी, ठीक है। तो मोड एक्स है, जीरो से लेस में क्या होगा, एक्स नेगेटिव, जीरो से राइट में क्या होगा, एक्स पॉजिटिव, जीरो से राइट में क्या होगा, एक्स पॉजिटिव, ठीक है जी। अब बात करते हैं जीरो पे क्या होगा, जीरो पुट करो यहाँ पे जीरो आएगा, वन पे क्या होगा, वन पुट करो यहाँ पे वन आएगा, ठीक है जी। लीजिए ये आपको नहीं दिख रहे थे, ठीक है, लिख दिया हमने। नाउ इसके बाद हम बात करेंगे मोड एक्स माइनस के वन की। ये वैल्यू क्या है, जब एक्स ग्रेटर देन वन है तो वहाँ पे पॉजिटिव होगी, तो एक्स ग्रेटर देन वन यहाँ पे होगा, तो एक्स माइनस के वन, यहाँ पे नेगेटिव आएगा, नेगेटिव एक्स माइनस के one, negative x minus के वन, ठीक है जी। और वन पे जीरो पे वैल्यू क्या होगी, यहाँ जीरो पुट करो तो क्या आएगा, जीरो माइनस के वन, माइनस के वन, और माइनस वन का मॉडुलस क्या होता है जी, वन होता है, ठीक है। वन पुट करो यहाँ पे, वन माइनस वन क्या होता है, जीरो, जीरो का मॉडुलस जीरो आएगा। अब देखो ये माइनस एक्स माइनस वन है, इस माइनस के अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये इसको हम ऐसे लिख सकते हैं वन माइनस के एक्स, क्या इसको भी लिख सकते हैं हम वन माइनस के एक्स, हाँ जी लिख सकते हैं। इतनी चीज़ें आपको समझ आ गई, कुछ हमने किया है यहाँ पे, कुछ भी नहीं किया, समझ आ गया, हाँ जी। कैसे, जीरो वन दो पॉइंट मैंने निकाल लिया यहाँ से, इसकी जीरोज निकाल ली एक्स की और मोड एक्स माइनस वन की, ठीक है जी, ये आ गई। अब हमें पता है जो मोड एक्स है वो लेस देन जीरो पे क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो जीरो से लेस नेगेटिव आएगा, जीरो से ग्रेटर पे पॉजिटिव, ये वैल्यू भी जीरो से ग्रेटर है पॉजिटिव। फिर हमने क्या किया, जीरो पुट किया इसके अंदर तो वैल्यू आ गई जीरो, वन पुट किया इसके अंदर तो वैल्यू आ गई वन, ठीक है जी। फिर इसकी बात करेंगे मोड एक्स माइनस वन की, ठीक है। तो ये वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो पे पॉजिटिव है, तो इस पे वैल्यू पॉजिटिव आ गई, ठीक है। इस पे वैल्यू नेगेटिव आ गई, वन से लेस हो गया, इस पे वैल्यू नेगेटिव है क्योंकि ये भी क्या है, वन से लेस है, ठीक है जी। अब हमें क्या करना है, इनको ऐड करना है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, सम चाहिए, तो इसका इसको ऐड करेंगे, मतलब इसको इसको ऐड करेंगे, तो यहाँ से क्या आएगा वन माइनस के टू एक्स, इसको इसको ऐड करो तो ये भी हमारे पास क्या जाएगा यहाँ से एक्स एक्स कैंसिल हो गया तो वन आएगा, x x two x minus के वन। ये तो हमने ये चेक कर दिया। अब ये बाउंड्री आएगी जीरो वन क्या आता है जी, वन, वन प्लस जीरो वन आता है, दोनों पे वैल्यू सेम है, ठीक है। अब जो फंक्शन हमारा डिफाइन होगा ये फंक्शन तीन इंटरवल में डिफाइन होगा, first interval, second interval, third interval. First interval क्या है, लेस देन जीरो है, तो x लेस देन जीरो पे फंक्शन की वैल्यू क्या है जी, वन माइनस के टू एक्स, ठीक है। अब zero less than x less than one पे फंक्शन की वैल्यू क्या आई है जी, जीरो वन के बीच में वन आई है, ठीक है जी। फिर एक्स ग्रेटर देन वन पे वैल्यू क्या है, टू एक्स माइनस के वन है जी, ठीक है जी। अब इक्वल टू का साइन कहाँ लगाना है, इक्वल टू का साइन जीरो वन का ऐड क्या वन आ गया, वन जीरो का ऐड क्या वन आ गया, दोनों पे वैल्यू क्या है सेम है, जीरो पे वन पे, तो इसको क्या लगा दो, यहाँ पे लगा दो, ठीक है जी। समझ आ गया। ये हमने क्या किया, फंक्शन को डिफाइन कर दिया, ठीक है, गुड। अब बात करते हैं कंटिन्यूटी की at x is equal to zero पे, तो लेफ्ट हैंड लिमिट, तो limit x tends to zero negative f of x, तो एक्स देख लो जीरो से लेस कहाँ पे है, यहाँ पे वन माइनस टू एक्स है, तो limit x tends to zero negative one minus के टू एक्स। अब यहाँ पे क्या करना हमें, देखो जो ये मैंने डिफाइन किया है ये आपको एग्जाम के अंदर नहीं करना है, आपको एग्जाम के अंदर ये काम करना है, ठीक है। वो मैंने आपको समझा दिया कि हम इसको डिफाइन कैसे करते हैं, बनाते कैसे, ठीक है। कभी आप ये बना के आ जाओ, एग्जामिनर की समझना है कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करना है हमें, चलो मैं इसको नीचे कर देता हूँ। यहाँ पे limit h tends to zero, ठीक है जी, वन माइनस के टू एक्स के प्लेस पे जीरो माइनस के एच, ठीक है। हमने क्या किया, put x is equal to zero minus h, x tends to zero, h tends to zero. तो ये हमारे पास क्या आएगा, limit h tends to zero one minus two into zero zero minus two into minus h तो प्लस के एच, टू एच आ गया, ठीक है जी। लिमिट पुट करो, वन प्लस के जीरो क्या आया, वन के इक्वल। राइट हैंड लिमिट निकालते हैं, limit x tends to zero positive f of x, तो जीरो पॉजिटिव पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी है जी, एक्स पॉजिटिव जीरो से बड़ा है तो वैल्यू कितनी है, वन है, तो इस पर लिमिट लगाएंगे तो आंसर क्या आएगा, वन आएगा। अब देखो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों की वैल्यू वन आ गई है। अब वैल्यू किसकी चेक करनी है, एफ ऑफ जीरो पे, तो एफ ऑफ जीरो पे वैल्यू क्या है, इक्वल टू साइन कहाँ पे, जीरो वाई पे, यहाँ पे है, इसकी वैल्यू कितनी है, वन है, ठीक है जी। तो यहाँ से क्या आ गया, L H L is equal to R H L is equal to f of zero, तो therefore f of x is continuous at x is equal to zero पे। ठीक है जी, जीरो पे फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूस हो गया। जल्दी से नोट कीजिए, फिर इसके बात करेंगे drivability की कि फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं है जीरो पे। ठीक है, इन्होंने तो मना किया हुआ है, हम भी चेक कर लेते हैं। इन्होंने मना किया हुआ है, इन्होंने चेक करके मना किया है ना, तो हम भी कोई बात नहीं, चेक तो करना पड़ेगा, प्रूव तो करना पड़ेगा हमें कि ये बात ठीक कहते हैं। तो बात आती है drivability की at x is equal to zero पे। तो left hand derivative limit h tends to zero f of zero minus h minus के f of zero divide by minus के एच। ठीक है जी, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास यही होता है। अब यहाँ से क्या बचेगा, माइनस के एच बचेगा, एफ ऑफ माइनस एच, तो इसकी वैल्यू निकाल लो, f of minus h, left hand derivative left hand limit क्या है, जीरो की, ये वाली है, तो एक्स के प्लेस पे क्या करना आपको, माइनस एच पुट करना है, तो वन माइनस के टू माइनस के एच। ठीक है जी, माइनस के एफ ऑफ जीरो है, जीरो पुट करो एक्स के प्लेस पे तो क्या आएगा, वन आएगा, नीचे हमारे पास माइनस के एच, तो limit h tends to zero one minus minus plus के टू एच माइनस के वन अपॉन माइनस के एच, तो limit h tends to zero one से वन कैंसिल आउट हो गया, टू एच अपॉन माइनस के एच, तो एच से एच कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, limit h tends to zero minus के टू, तो यहाँ से क्या आएगा आंसर, माइनस के टू आएगा। ठीक है जी, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास क्या आ गया, माइनस के टू आ गया। अब बात करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव की, तो limit h tends to zero f of zero plus h minus के f of zero divide by h, तो limit h tends to zero f of zero plus h है, that is f of h minus के f of zero divide by h. आपको पुट क्या करनी है, जीरो के राइट साइड में, जीरो का राइट कौन सा है, वन है, तो यहाँ वन पुट करेंगे एच के प्लेस, यानी एक्स तो है नहीं वहाँ पे, तो डायरेक्ट क्या आएगा, वन आएगा, माइनस के जीरो पुट करेंगे तब भी हमारे पास आंसर क्या आएगा, वन आएगा, नीचे क्या है, एच है, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, limit h tends to zero, तो zero upon h, zero upon h क्या होता है, जीरो के इक्वल होता है जी। ठीक है, जीरो आ गया, तो यहाँ से आंसर क्या आएगा, जीरो के इक्वल। तो क्या यहाँ से लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव इक्वल आ गई? जी नहीं, क्योंकि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू माइनस टू है, राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या है, जीरो के इक्वल है। तो therefore f of x is not derivable at x is equal to zero पे। तो जीरो पे तो हमने चेक कर लिया कि ये फंक्शन कंटिन्यूस तो है बट डेरिवेबल नहीं है। अब बात किस पे रह गई, वन पे। अब वन पे चेक करेंगे। ठीक है जी, जल्दी से इसको नोट कीजिए। फंक्शन देखो हमारा यही रहने वाला है, एक बार हमने फंक्शन डिफाइन कर दिया तो डिफाइन हो गया, इसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है।
इसके बाद हमारे पास continuity at x is equal to one पे, तो left hand limit, limit x tends to one negative f of x. तो वन के लेफ्ट साइड में देखो फंक्शन क्या दिया हुआ है, वन के लेफ्ट साइड में फंक्शन क्या है, वन है जी, लीजिए वन आ गया, ठीक है। तो लिमिट पुट करेंगे यहाँ पे तो वन आएगा, कांस्टेंट नंबर है। तो राइट हैंड लिमिट की बात करते हैं, limit x tends to one positive f of x, तो limit x tends to one positive, one positive के राइट साइड में वैल्यू क्या दी हुई है, ये दी हुई है टू एक्स माइनस के वन, ठीक है जी। अब क्या करो, limit h tends to zero, x के प्लेस पे क्या पुट करना है, वन प्लस के एच पुट करना है, two into one plus के एच माइनस के वन, ठीक है। हमने क्या किया यहाँ पे, put x is equal to one plus h, जब x की वैल्यू टेंड करती किसको, वन को, तो h की वैल्यू टेंड करेगी किसको, जीरो को, ठीक है जी। तो now limit h tends to zero two plus के टू एच माइनस के वन, तो limit h tends to zero, two में से वन क्या वन प्लस के टू एच, लिमिट पुट कर दो, वन प्लस के जीरो क्या आ गई, वन के इक्वल आ गई। तो left hand limit right hand limit one के इक्वल आ गई, तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी जी, एफ ऑफ वन पे इक्वल टू साइन यहाँ पे वैल्यू क्या है, वन के इक्वल है। तो L H L is equal to R H L is equal to f of one, तो therefore f of x is continuous at x is equal to one पे, ठीक है जी। X is equal to one function क्या हो गया, कंटिन्यूस हो गया। अब बात करेंगे इसकी drivability की। अब जल्दी से इसको नोट कीजिए। अब drivability की बात करते हैं कि फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं है, किस पे, at x is equal to one पे। तो left hand derivative limit h tends to zero f of zero minus k h minus k f of zero minus h नहीं वन माइनस एच, ठीक है, क्योंकि हम चेक किस पे कर रहे हैं, वन पे चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे वन आएगा और नीचे हमारे पास आएगा माइनस के एच, ठीक है जी, हो गया। तो limit h tends to zero पे वन माइनस एच पुट करना हमें, लेफ्ट हैंड लिमिट कौन सी है, एक्स के लेफ्ट में क्या है, वन है, तो यहाँ पुट करेंगे इसको तो क्या आएगा आंसर, वन ही आएगा, माइनस के वन पुट करो यहाँ पे आंसर तो भी क्या आएगा, वन ही आएगा, डिवाइड बाई माइनस के एच। तो यहाँ से आंसर हमारे पास क्या बन जाएगा, limit h tends to zero, zero upon minus के एच, फिर limit h tends to zero zero, तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो के इक्वल। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास क्या आ गया, जीरो के इक्वल आ गया। ठीक है जी। अब बात करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव की। राइट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास limit h tends to zero f of one plus k h minus k f of one divide by h. तो limit h tends to zero, अब राइट साइड में हमारे पास फंक्शन कौन है, वन के राइट में, वन के राइट में हमारे पास है टू एक्स माइनस के वन, ये वाला है जी, एक्स जब ग्रेटर देन वन है। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, टू इंटू एक्स के प्लेस पे वन प्लस एच माइनस के एक्स के प्लेस पे वन पुट कर, वन प्लस एच पुट कर दिया हमने, माइनस के वन था, माइनस वन पुट करना है यहाँ पे, two into one minus के one divide by h, one plus h put किया, two into one plus h minus के वन, फिर माइनस वन पुट किया, टू वन माइनस वन। ठीक है जी, तो limit h tends to zero, तो टू प्लस के टू एच माइनस के वन और माइनस के टू माइनस माइनस प्लस के वन डिवाइड बाई एच। ठीक है जी, इतना काम हो गया। नाउ अब देखो यहाँ से टू प्लस का है, टू माइनस का है, वन माइनस का है, वन प्लस का है, कैंसिल आउट हो गए, बचा क्या, limit h tends to zero two h upon h, इस एच से एच कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आएगा यहाँ से, limit h tends to zero two, तो यहाँ से आंसर क्या आएगा, टू के इक्वल आ गया जी। ठीक है, आंसर क्या आ गया, टू के इक्वल आ गया। ओके, तो राइट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास टू आ गया, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास क्या है जी, जीरो के इक्वल आया था, क्या दोनों इक्वल है, बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ से लिख देंगे हम L H D not equal to R H D, तो therefore f of x is not derivable at x is equal to one पे, वन पे फंक्शन क्या है, डेरिवेबल नहीं है, बट कंटिन्यूस था। ठीक है जी, हो गया, जल्दी से नोट कीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question number four, discuss the continuity and derivability of the function f of x is equal to हमारे पास फंक्शन दिया हुआ है x minus k into sine one upon x minus k when x not is equal to a और जीरो है when x is equal to a at x is equal to a पे हमें चेक करना है, ठीक है। चेक करना है इसकी कंटिन्यूटी और डेरिवेबिलिटी कि फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं, कंटिन्यूस है या नहीं। तो करते हैं check continuity at x is equal to a पे, ठीक है जी। तो left hand limit, limit x tends to a negative f of x, limit x tends to a negative f of x के लिए हमारे पास क्या है, x minus a into sine x one upon x minus a, ठीक है जी। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एच को टेंड करा देना, limit h tends to zero, x के प्लेस पे ए माइनस एच, तो यहाँ से ए से ए कैंसिल, ए से ए कैंसिल, तो क्या बचेगा, limit h tends to zero minus का एच साइन वन अपॉन माइनस का एच। और आपको पता होगा कि साइन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का साइन थीटा होता है, तो माइनस बाहर आएगा, एक माइनस ही है तो प्लस का एच हो जाएगा साइन वन बाई एच। तो यहाँ से जब पुट करेंगे इसका आंसर क्या आएगा, जीरो के इक्वल आएगा, ठीक है। Zero into finite quantity that is zero, क्योंकि जो साइन वन बाई जीरो पुट करें यहाँ पे, ये वैल्यू जो भी आएगी ये वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में वेरी करेगी, ठीक है जी। इससे बात तो जाने से रही, क्योंकि इसकी जो रेंज होती है साइन थीटा की वो क्या होती है, माइनस वन से वन, तो इसके अंदर रहेगी कोई फाइनाइट क्वांटिटी आएगी, ठीक है जी। फाइनाइट क्वांटिटी की जीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आता है, जीरो आता है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो हमारे पास सोल्व हो चुकी है, ठीक है जी। अब बात आती है राइट हैंड लिमिट की, तो limit x tends to a positive f of x, तो limit x tends to a positive f of x के लिए क्या थी, x minus a sine one upon x minus का ए, तो limit h tends to zero a plus h minus का a sine one upon a plus h minus का ए, तो फिर से ए से ए कैंसिल, ए से ए कैंसिल, तो क्या बचेगा, limit h tends to zero h into sine one by h, ठीक है जी। इसका आंसर भी हमारे पास क्या आएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है जी। Left hand limit right hand limit दोनों जीरो आ गई। आप फंक्शन की वैल्यू चेक करते हैं, f of x is equal to a पे हमारे पास वैल्यू क्या दे रखी है जी, जीरो दे रखी है, तो therefore L H L is equal to R H L is equal to f of a, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। Therefore f of x is continuous at x is equal to a, x is equal to a पे फंक्शन क्या हो गया जी, कंटिन्यूस हो गया, ठीक है। हाँ जी, जल्दी से नोट कीजिए, फिर करेंगे इसका drivability टेस्ट कि डेरिवेबल है या नहीं है। Drivability at x is equal to a, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, तो limit h tends to zero f of a minus h minus k f of a upon minus k h, ठीक है जी। Limit h tends to zero f of a minus h, जहाँ पे एक्स लिखा हुआ है वहाँ पे क्या पुट करना है, ए माइनस एच, तो ए माइनस एच माइनस का a sine one upon a minus h minus का ए, ठीक है जी। फिर minus f of a put करना है जहाँ पे एक्स लिखा हुआ है, तो क्या आएगा यहाँ से ए माइनस का a sine one upon a minus का ए, ठीक है जी, ये हमारे पास आएगा डिवाइड बाई माइनस के एच, ठीक है। ए से ए कैंसिल आउट हो गया, ए से ए कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से क्या आएगा, माइनस एच आएगा, और ये वैल्यू साइन माइनस थीटा क्या होती है, माइनस साइन थीटा होती है, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, h sine one by h, और limit h tends to zero, ये वैल्यू हमारे पास क्या आएगी जी, जीरो आ जाएगी, क्योंकि ये माइनस ए क्या होता है, जीरो होता है, अपॉन में माइनस एच, तो limit h tends to zero, इस माइनस एच से ये एच कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो हमारे पास क्या बचेगा, साइन वन बाई एच, ठीक है जी, ये हमारे पास बच गया साइन वन बाई एच, और साइन वन बाई एच की वैल्यू क्या होगी जी यहाँ पे, one by h one by zero, ये वैल्यू क्या करेगी, वेरी करेगी, ऑसिलेट करेगी, ठीक है।
Oscillate between minus one and one, therefore left hand derivative does not exist. तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हमारे पास क्या है, एग्जिस्ट नहीं करता, एग्जिस्ट नहीं करता तो डेरिवेबल तो होने का काम ही नहीं है। ठीक है जी, समझ आया हमने क्या किया यहाँ पे, just a minus h put किया, तो ए माइनस एच माइनस का ए, फिर ए माइनस एच माइनस का ए, यहाँ पे पुट किया a minus a sine one minus a. ठीक है जी, ये वैल्यू हमारे पास है माइनस के एच, एक वन यहाँ से आएगा हमारे पास साइन माइनस के वन बाई एच। ठीक है जी, माइनस बाहर निकाल दिया तो प्लस बन गया, साइन वन बाई एच हो गया। ठीक है जी, ये वैल्यू जीरो है, माइनस के एच, एच से एच कैंसिल हो गया तो ये वैल्यू हमारे पास बचेगी माइनस के साइन वन बाई एच। ठीक है जी, क्योंकि नीचे माइनस था। ओके, तो ये हमारे पास यहाँ से क्या बन जाएगा, जो ये वैल्यू आएगी ये वैल्यू क्या करेगी, ओसिलेट करेगी between minus one and one के बीच में, कोई फिक्स वैल्यू नहीं आएगी। ठीक है जी, फिक्स वैल्यू नहीं आएगी तो ये वैल्यू क्या करेगी, ओसिलेट करेगी, ओसिलेट करेगी तो फंक्शन डेरिवेबल नहीं होगा। ठीक है जी, गुड, जल्दी से नोट कीजिए। अब देखो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता है तो राइट हैंड डेरिवेटिव निकालने की जरूरत ही नहीं है, वो एग्जिस्ट करे या ना करे इट डजेंट मैटर। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। Examine the continuity and derivability of the function f defined by. सबके अंदर हमें क्या चेक करना है, यही चेक करना है। ठीक है जी, कंटिन्यूटी है, डेरिवेबल है या नहीं है। तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास दिया हुआ है एक्स इंटू ई की power one by x minus e की पावर माइनस वन बाई एक्स और ए की power one by x plus e की power minus one by x if x not is equal to zero, और जीरो आता है if x is equal to zero. Check किस पे करना है, at x is equal to zero पे चेक करना है जी। ठीक है, तो देखो जो ये फंक्शन जो एक्स लिखा हुआ ना, ये एक्स यहाँ बीच में है, बीच में मतलब इसको ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं इसकी लिमिट की, यानी कंटिन्यूटी की। Continuity at x is equal to zero पे, जीरो ही हमारे पास, जीरो ही है। ठीक है जी, तो left hand limit, limit x tends to zero negative, f of x का वैल्यू क्या आएगी, एक्स इंटू ए की power one by x minus e की पावर माइनस के वन बाई एक्स अपॉन में ए की power one by x plus e की पावर माइनस के वन बाई एक्स। ठीक है जी, ये हमारे पास है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एच एक सेकेंड एक सेकेंड, लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल लेना हम, हाँ ठीक है। तो एक्स टेंड्स हमारे पास जीरो नेगेटिव था, अब क्या करेंगे इसको limit h tends to zero, ठीक है, और जो एक्स है उसके प्लेस पे क्या आ जाएगा जीरो माइनस के एच, ए की power one upon zero minus one minus a की पावर माइनस के one upon zero minus one, नीचे ए की power one upon zero minus h plus के की power minus one upon zero minus के एच। ठीक है जी, हो गया इतना काम, हाँ जी। अब इसके बाद अब जीरो माइनस एच क्या होता है, माइनस एच होता है, ठीक है जी, और ये हमारे पास ए की पावर माइनस के one by h minus a की power minus minus plus one by h, a की पावर माइनस के वन बाई एच और प्लस ए की पावर वन बाई एच। ठीक है जी, लीजिए इसको मैं एच बना देता हूँ, कभी आपको एन लगे या एक्स लगे, ठीक है। ये क्या हमारे पास एच के इक्वल है। अब अगर हम यहाँ पे जीरो पुट करते हैं, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, ए की पावर माइनस इन्फिनिटी बनेगा, ये जीरो हो जाएगा, ए की पावर इन्फिनिटी बनेगा, यहाँ से इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी होता है, ये तो हमारे पास जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म बन जाएगी। ठीक है जी, तो हम क्या करते हैं, ए की पावर वन बाई एच को यहाँ से कॉमन निकालते हैं, limit h tends to zero minus के एच, ए की पावर वन बाई एच कॉमन निकाल दिया ऊपर से, तो हमारे पास क्या बनेगा, ए की पावर वन बाई एच तो ए की पावर माइनस के टू बाई एच माइनस के वन अपॉन ए की पावर माइनस टू बाई एच और प्लस के वन। ठीक है जी, नीचे से हमारे पास ए की पावर वन बाई एच था, तो दोनों कैंसिल आउट हो गए, तो बचा क्या, limit h tends to zero minus के एच, अंदर बचेगा ए की पावर माइनस के टू एच माइनस के वन, ए की पावर माइनस के टू अपॉन एच प्लस के वन। ठीक है जी, अब यहाँ पे लिमिट पुट कर दो आप, लिमिट पुट करोगे तो ये वैल्यू हमारे पास क्या बनेगी, जीरो, अंदर आपके पास क्या बनेगा, ए की power minus infinity minus one, a की पावर माइनस इन्फिनिटी प्लस वन, तो जीरो इंटू ए की पावर माइनस इन्फिनिटी क्या होता है, zero minus one, zero plus one, तो जीरो इंटू माइनस वन, तो आंसर क्या आया, जीरो के इक्वल। ठीक है जी, जो लेफ्ट हैंड लिमिट हमारे पास वो क्या आ गई, जीरो के इक्वल आ गई। जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर मैं इसी के अंदर थोड़ा थोड़ा चेंज कर देता हूँ राइट हैंड लिमिट के लिए, ठीक है, ताकि इतना बड़ा दो बार ना लिखना पड़े मुझे। इसका आंसर क्या है, जीरो के इक्वल आया, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं राइट हैंड लिमिट की, तो इसके अंदर मैं करना क्या है, प्लस कर देना जी, नहीं ये तो ठीक है, फंक्शन चेंज करने लग गया मैं, zero plus h plus h plus h plus h plus h, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या जाएगा, प्लस एच हो जाएगा। Okay, now one by h minus हट जाएगा, ये बनेगा माइनस के वन बाई एच, ये बनेगा वन बाई एच और ये बनेगा माइनस के वन बाई एच। ठीक है जी, सेम काम यहाँ से हम क्या करते हैं, वही की पावर वन बाई एच को कॉमन निकाल देते हैं। ये कॉमन निकालेंगे तो अंदर हमारे पास अब क्या बचेगा, ए की power one by h common निकल जाएगा तो अंदर बचेगा हमारे पास यहाँ से वन माइनस ए की पावर माइनस के टू बाई एच। ठीक है जी, वन यहाँ से कॉमन आ जाएगा, प्लस ए की पावर माइनस के टू बाई एच। ठीक है जी, इतना काम हमने कर लिया। ओके, तो अब हमारे पास यहाँ से क्या बचेगा, ये limit h tends to zero h one minus e की पावर माइनस के two by h one plus e की पावर माइनस के टू बाई एच। अब लिमिट पुट करो यहाँ पे, तो जीरो इंटू वन माइनस के जीरो अपॉन वन प्लस के जीरो, तो जीरो इंटू वन ये क्या हुआ जीरो। तो left hand limit, right hand limit और फंक्शन की वैल्यू तीनों आपस में क्या है, जीरो के इक्वल है। कहाँ फंक्शन की वैल्यू लीजिए, फंक्शन की वैल्यू जीरो पे क्या दे रखी है, जीरो दे रखी है। X is equal to zero पे वैल्यू क्या है, जीरो, तो ये वैल्यू इक्वल आ गई। तो therefore f of x is continuous at x is equal to zero पे, तो जीरो फंक्शन हमारे पास क्या हो गया जी, कंटिन्यूस हो गया। जल्दी से इसको नोट कीजिए, left limit right limit function की वैल्यू में चेक कर ली। अब बात करेंगे इसकी drivability की, कि फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं है। तो left hand derivative limit h tends to zero f of zero minus h minus के f of zero divide by minus के एच। तो limit h tends to zero, जहाँ जहाँ पे आपको ये फंक्शन दिखे वहाँ वहाँ पे क्या पुट करना है, माइनस के एच पुट करना है। तो कर दो माइनस, तो माइनस के एच आएगा, ई की पावर माइनस के वन बाई एच हो जाएगा, क्योंकि one by minus h minus के वन बाई एच माइनस के ई की पावर वन बाई एच हो जाएगा। ठीक है जी, अपॉन ए की पावर वन बाई एच हो जाएगा, माइनस के one by h sorry, plus e की पावर वन बाई एच हो जाएगा, क्योंकि हम पुट क्या कर रहे हैं, माइनस के एच पुट कर रहे हैं। ठीक है, हो गया पुट। अब माइनस के जीरो पुट करना है, तो ए की पावर जीरो जब पुट करेंगे यहाँ पे तो ये फंक्शन तो हमारे पास क्या बन जाएगा, नोट डिफाइंड बनेगा। चलिए करते हैं, जीरो इंटू ए की पावर वन बाई जीरो, माइनस ई की पावर माइनस के वन बाई जीरो, ए की power one by zero plus e की पावर माइनस के वन बाई जीरो, अपॉन में हमारे पास क्या है जी, माइनस के एच। ठीक है, यहाँ तक तो बात ठीक थी। कैसे, limit h tends to zero minus के एच, हमने यहाँ से क्या किया, ई की पावर वन बाई एच को कॉमन निकाल दिया, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो बचेगा क्या यहाँ से, ई की पावर माइनस के two by h minus के वन, ई की पावर माइनस के two by h plus के वन माइनस के, लेकिन यहाँ से हमारे पास जीरो इंटू ए की power one by zero infinity, तो ये तो इन्फिनिटी बन गया, माइनस के जीरो अपॉन इन्फिनिटी प्लस के जीरो। ठीक है जी, अपॉन में क्या है, माइनस के एच। तो यहाँ से जो हमने चेक किया तो यहाँ से क्या आया, जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है वो क्या है, डज नॉट एग्जिस्ट। क्यों नहीं करता एग्जिस्ट, क्योंकि यहाँ से वैल्यू क्या आ गई जी, इन्फिनिटी आ गई हमारे पास। ठीक है, अगर मैं आप जीरो पुट ना करते तो मैं यहाँ से कॉमन लेके कुछ कैंसिल आउट कर सकते थे, लेकिन हमने तो यहाँ पे डायरेक्ट जीरो पुट करना था, तो जीरो पुट करेंगे तो ये तो हमारे पास क्या बन जाएगा जी, इन्फिनिटी बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से क्या है, left hand derivative does not exist, ये एग्जिस्ट नहीं करता, तो therefore f of x is not derivable at x is equal to zero पे। हो गया क्वेश्चन फिनिश। जल्दी से नोट कीजिए, फिर करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास है, let f be the function defined on R, defined on R by setting f of x is equal to x cube sin 1 by x if x not is equal to 0 और 0 if x is equal to 0। ठीक है जी, so that f dash is continuous on R but is not derivable, not derivable at 0। ठीक है जी, जीरो फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस तो है बट डेरिवेबल नहीं है। ठीक है जी, ये हमें शो करना है। तो सबसे पहले किस पे चेक करना है, हमें ये चेक करना है एफ डैश पे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स निकालेंगे। तो एफ डैश एक्स हमारे पास क्या आएगा, यहाँ से X cube sine one by x, तो प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो फर्स्ट फंक्शन का derivative second as it is plus के first as it is derivative second, तो कोस वन बाई एक्स और वन बाई एक्स का डेरिवेटिव माइनस के वन बाई एक्स स्क्वेयर, ठीक है जी। तो इस एक्स स्क्वेयर से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से बचेगा three x square sine one by x minus के x cos one by x, ठीक है जी। जब एक्स हमारे पास क्या होगा, नॉट इक्वल टू जीरो। अगर एक्स हमारे पास जीरो के इक्वल हो जाएगा तो हमारे पास फंक्शन क्या बनेगा, ये पुट करो यहाँ पे एक्स जीरो जीरो हो गया, ये भी एक्स था, जीरो पुट करेंगे तो ये फंक्शन क्या बन गया हमारे पास, जीरो के इक्वल बन गया। तो ये क्या हमारे पास एफ डैश एक्स है, ठीक है जी। अब इस फंक्शन को आप चेक कर लेना, कैसे, इसकी Limit continuity चेक करना और इसकी drivability चेक करना। देखो मैंने इतने सारे क्वेश्चन आपको करवाए हैं, आपको समझ में आ चुका होगा अब तो कि कंटिन्यूटी हम चेक कैसे करते हैं और drivability चेक कैसे करते हैं, ठीक है जी। वो फार्मूला लगा, फार्मूला लगा करके आप यहाँ पे इसको चेक कर लेना, ठीक है। हो जाएगा क्वेश्चन आपसे, गुड। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, मैंने फंक्शन आपको बना करके दे दिया है। ये फंक्शन आप चेक करना, ये कंटिन्यूस तो मिलेगा बट डेरिवेबल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो question number seven, a function f is defined as follow, f of x is equal to x की power p cos 1 by x when x not is equal to 0 और 0 when x is equal to 0. What conditions should be imposed on p such that first part हमारे पास क्या है, f may be continuous at x is equal to 0 और f may be derivable at x is equal to 0. अब हमें यहाँ पे क्या निकालनी है, p पे कंडीशन निकालनी है कि p पे क्या कंडीशन अप्लाई की जाए कि फंक्शन हमारे पास डेरिवेबल भी हो जाए जीरो पे और ये फंक्शन कंटिन्यूस भी हो जाए जीरो पे, ठीक है जी। तो बात करेंगे इसकी कंटिन्यूटी की।
किस पे, at x is equal to zero पे। तो left hand limit, limit x tends to zero negative f of x, limit x tends to zero negative f of x का वैल्यू क्या है, एक्स की power p cos one by x, ठीक है जी। तो यहाँ से limit h tends to zero, zero minus के एच की power p cos one upon zero minus के एच, ठीक है। तो limit h tends to zero, zero minus h क्या होता है जी, माइनस एच, इसकी पावर पी, और कोस वन माइनस के एच, वन बो cos one upon minus h, तो ये हमारे पास क्या बनेगा, कोस वन बाई एच बन जाएगा, क्योंकि कोस माइनस थीटा क्या होता है जी, कोस थीटा होता है। रीजन लिख देता हूँ यहाँ पे, cos minus theta is equal to cos theta, ठीक है। ये हमारे पास आ चुका है लेफ्ट हैंड लिमिट। अब यहाँ पे हम लिमिट पुट नहीं कर सकते क्योंकि हमें ये नहीं पता कि पी की वैल्यू क्या होगी, कि हमारे पास जीरो बनाए या नॉट डिफाइंड बनाए, क्या बनाए, ठीक है। अब बात करते हैं राइट हैंड लिमिट की। तो राइट हैंड लिमिट चलिए लिख देता हूँ यहाँ पे, right hand limit, limit x tends to zero positive f of x, तो limit x tends to zero positive f of x का वैल्यू एक्स की power p cos one by x. तो सेम काम इसके अंदर करेंगे हम, limit h tends to zero x के प्लेस पे जीरो प्लस एच उसकी पावर पी, और ये क्या cos one upon zero plus h, तो limit h tends to zero तो ये एच की पावर पी और कोस वन बाई एच, ठीक है जी। लेफ्ट हैंड लिमिट हमारे पास, राइट हैंड लिमिट हमारे पास है। आल्सो जो फंक्शन की वैल्यू है जीरो पे वो क्या है जी, जीरो के इक्वल है, ठीक है। जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर इसका चेक करते हैं यहाँ पे कंडीशन क्या आएगी। हम पार्ट करें फर्स्ट पार्ट, तो हमारे पास फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है, ठीक है। If f x is continuous, continuous होगा तो left hand limit is equal to right hand limit is equal to function की वैल्यू जीरो पॉइंट पे क्या होगी, इक्वल होगी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट हमारे पास क्या ही है, limit h tends to zero minus h की पावर पी और cos one by h. Right hand limit हमारे पास आई यहाँ से, limit h tends to zero h की power p cos one by h और इसके वैल्यू क्या है जी, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो है। ये हमारे पास यहाँ से आ गया। तो अब ये बताओ कि जो पी की वैल्यू होगी वो वैल्यू क्या होगी, ठीक है।
तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ये कोस वन बाई एच, ये वैल्यू तो कोई फाइनाइट क्वांटिटी आएगी, ठीक है जी। ये वैल्यू जीरो बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, जो p है ये पावर p, ये वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। तो देयरफॉर p क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। P की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, अगर p की वैल्यू नेगेटिव हो गई तो, तो क्या होगा, तो बताऊं क्या होगा, तो ये जो वन अपॉन माइनस के एच है ना, ये ऐसे बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा तो आप जीरो जब जीरो पुट करोगे तो क्या बनेगा, इन्फिनिटी बनेगा। इन्फिनिटी तो हमें चाहिए नहीं, हमें क्या चाहिए, जीरो चाहिए। तो यहाँ से हमारे पास p की वैल्यू क्या आएगी जी, ग्रेटर देन जीरो आ जाएगी, ठीक है जी। इसकी कंडीशन होगी सोल्व। फंक्शन कंटिन्यूस होने के लिए p क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। आपने नोट कर लिया होगा, नहीं क्या जल्दी कीजिए, फिर चेक करेंगे इसकी drivability. फंक्शन डेरिवेबल है या नहीं है। फंक्शन डेरिवेबल इन्होंने दे रखा है, ठीक है, कि फंक्शन डेरिवेबल होगा तो p पे कंडीशन क्या होगी। तो left hand derivative limit h tends to zero f of zero minus h minus k f of zero divide by minus k h. तो limit h tends to zero, zero minus h क्या होता है, माइनस एच होता है, माइनस एच पुट कर दो तो माइनस एच की power p cos one upon minus h, ठीक है जी, माइनस जीरो पुट करेंगे तो एक्स की पावर पी ये हमारे पास बचेगा यहाँ से, जीरो पुट करेंगे तो जीरो की पावर पी और कोस वन बाई जीरो, ठीक है जी, डिवाइड बाई माइनस के एच। तो ये क्वांटिटी हमारे पास क्या बन जाएगी, जीरो बन जाएगी, ठीक है जी। तो बचेगा हमारे पास क्या, limit h tends to zero, तो इसको लिख दो जीरो डायरेक्ट, ठीक है। तो ये बनेगा हमारे पास माइनस एच की पावर पी है, एक माइनस एच नीचे है तो ऊपर जाके हमारे पास पी माइनस वन हो जाएगा और कोस वन बाई एच हो जाएगा हमारे पास, ठीक है जी, क्योंकि कोस माइनस थीटा क्या होता है, कोस थीटा होता है। माइनस एच ऊपर था, पावर पी थी, माइनस एच नीचे है, पावर वन है, तो ऊपर जाएगी तो पावर माइनस वन हो जाएगी। अब बात करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव की। Limit h tends to zero f of zero plus h minus k f of zero divide by h. तो limit h tends to zero, zero plus h, h put करेंगे यहाँ पे तो एक्स की पावर हमारे पास क्या बनेगा, एच की power p cos one by h minus के जीरो डिवाइड बाई एच। तो ये बनेगा हमारे पास limit h tends to zero, h की पावर पी यहाँ पे है वन नीचे, तो पी माइनस के one cos one by h, ठीक है जी। तो इफ फंक्शन इज डेरिवेबल, फंक्शन डेरिवेबल है तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो limit h tends to zero minus h की पावर पी माइनस वन, ठीक है जी, कोस वन बाई एच, और limit h tends to zero h की पावर पी माइनस वन और कोस वन बाई एच, ये हमारे पास आ गया इक्वल। तो अब पी की वैल्यू क्या होनी चाहिए यहाँ पे कि हमारे पास इक्वल बन जाए, ठीक है, पी की वैल्यू क्या होनी चाहिए यहाँ पे जो इक्वल बन जाए। तो यहाँ से जो p माइनस वन है ये वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, ठीक है जी। तो इट मीन्स जो p है वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन वन के इक्वल होना चाहिए। तो डेरिवेबल के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, p ग्रेटर देन वन होना चाहिए, और जो कंटिन्यूस कंटिन्यूटी है उसके लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, p equal to zero, greater than zero होना चाहिए, ठीक है जी। चेक करते हैं इसका आंसर, p ग्रेटर देन जीरो है, differentiable at p greater than one पे, ठीक है जी। ये हमारे पास था, और इसी के साथ हमारा जो चैप्टर नंबर वन है वो कंप्लीट होता है, ठीक है जी। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट चैप्टर के साथ या नेक्स्ट Exercise के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.